Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 8 का सेकंड पार्ट, जो कि इस क्लास का लास्ट geography का चैप्टर है और ये आपका इस क्लास का लास्ट वीडियो भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने क्वेश्चन 33 तक कर लिया था, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्थापत्य कला किसे कहा जाता है? स्थापत्य कला आपने बहुत जगह पढ़ा होगा, है ना। तो स्थापत्य कला कहा किसे जाता है, क्या होता है वो? भवन निर्माण की जो कला होती है उसको स्थापत्य कला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य के किस जिले में ब्रह्मा का मंदिर स्थित है? राजस्थान राज्य के किस जिले में ब्रह्मा का मंदिर स्थित है? आपको पता है कि ब्रह्मा का मंदिर ये केवल और केवल राजस्थान राज्य के किस जिले में है? पुष्कर जिले में स्थित है। कहाँ पे है ये ब्रह्मा का मंदिर? पुष्कर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य के किस जिले में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है? राजस्थान राज्य के किस जिले में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है? कहाँ पे है ये? ये अजमेर में है, हम सभी जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य के किस जिले में कोलायत स्थित है? राजस्थान राज्य के किस जिले में कोलायत स्थित है? किस जिले में है ये? ये बीकानेर में है। बीकानेर में कोलायत स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य के किस जिले में रामदेवरा स्थित है? रामदेवरा का मंदिर आप बहुत सुनते होंगे, है ना। तो राजस्थान के किस जिले में है ये? ये जैसलमेर में, हम सभी जानते हैं इस बात को। रामदेवरा जो मंदिर है वो कहाँ पे है? जैसलमेर के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य के किस जिले में नाथद्वारा में स्थित श्रीनाथ जी का मंदिर स्थित है? नाथद्वारा में है श्रीनाथ जी का मंदिर। ये नाथद्वारा है या फिर श्रीनाथ जी का मंदिर है, वो किस जिले के अंदर आता है? ये किस जिले में है? ये राजसमंद के अंदर है। राजस्थान के राजसमंद जिले के अंदर ये आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान, राजस्थान राज्य के किस जिले में एकलिंग का मंदिर स्थित है? एकलिंग जो मंदिर है, शिव जी का जो मंदिर है, वो कहाँ पर स्थित है? ये, ये उदयपुर के अंदर स्थित है। उदयपुर में एकलिंग का मंदिर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य के किस जिले में गोविंद देव जी का मंदिर स्थित है? राजस्थान राज्य के किस जिले में गोविंद देव जी का मंदिर स्थित है? तो इससे तो हम निश्चित रूप से चिर परिचित हैं, ये जयपुर के अंदर है, है ना। गोविंद देव जी का मंदिर कहाँ है? जयपुर के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य के किस जिले में करणी माता, जो कि देशनोक में है, जो कि एक जगह का नाम है देशनोक, वहाँ की जो करणी माता है, करणी माता जो देशनोक की करणी माता है, वो देशनोक की जो मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? ये देशनोक कहाँ पे है या ये करणी माता कहाँ की है? तो ये कहाँ पे है? बीकानेर के अंदर है ये। जो देशनोक वाली करणी माता है या फिर करणी माता देशनोक का जो मंदिर है वो कहाँ पे है? बीकानेर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, श्री महावीर जी का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? श्री महावीर जी का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ये किस जिले में है? ये सवाई माधोपुर में है। कहाँ पर है ये? सवाई माधोपुर में है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? त्रिपुरा सुंदरी आपने बहुत सुना होगा। त्रिपुरा सुंदरी का जो मंदिर है, जो देवी का जो मंदिर है, वो राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये कहाँ पे है? ये बांसवाड़ा के अंदर स्थित है। बांसवाड़ा में त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऋषभदेव, रणकपुर और देलवाड़ा ये क्या है? ये जैन मंदिर हैं। ऋषभदेव, रणकपुर और देलवाड़ा किसके लिए फेमस है? जैन मंदिर। और ये कहाँ, और ये राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये है क्रमशः उदयपुर में ऋषभदेव का मंदिर है, पाली के अंदर रणकपुर का है और देलवाड़ा मंदिर कहाँ पे है? सिरोही के अंदर स्थित है, है ना। ऋषभदेव उदयपुर में है, रणकपुर जो है पाली के अंदर है, देलवाड़ा जो है वो सिरोही के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य में पर्यटन को सर्वप्रथम उद्योग का दर्जा कब दिया गया? राजस्थान राज्य में पर्यटन को सर्वप्रथम उद्योग का दर्जा कब दिया गया? कब दिया गया है ये? उन्नीस सौ नवासी में दिया गया था। और इसको किस तौर के, किस टाइप का उद्योग माना जाता है? सेवा उद्योग के तौर पर इसको माना जाता है। उद्योग जो पर्यटन जो है उसको सेवा उद्योग के तौर पर माना जाता है। और ये उन्नीस सौ नवासी में उद्योग की उद्योग माना गया। उससे पहले ये जस्ट एक नॉर्मल कार्य था जिसको उद्योग में सम्मिलित नहीं किया जाता था, लेकिन तब उन्नीस सौ नवासी से इसको एक उद्योग का दर्जा दे दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए पर्यटकों के लिए किस नाम से विशेष शाही रेलगाड़ी चलाई गई है? आपने आपके शहरों में देखा भी होगा या आती भी है, बहुत जगह इसका रूट है। तो कहाँ पे, क्या नाम है इस गाड़ी का? इसका नाम है royal Rajasthan on wheels. Royal Rajasthan on wheels. ये बहुत ही शानदार गाड़ी है और इसके अंदर बहुत सारी फैसिलिटीज हैं, है ना। तो ये किसके लिए है? ये मोस्टली पर्यटकों के लिए या उनको आकर्षित करने के लिए चलाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, royal Rajasthan on wheels train कहाँ से प्रारंभ होती है? कहाँ से होती है ये प्रारंभ? ये दिल्ली से स्टार्ट होती है। दिल्ली से प्रारंभ होकर राजस्थान में फिर जोधपुर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, जयपुर, रणथंभौर से होते हुए मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में चली जाती है। दिल्ली से लेकर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान, इन सब में ये घूमती हुई है। और ये राय ये किसके लिए है? ये केवल पर्यटन के पर्यटन उद्योग के लिए चलाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, परिवहन किसे कहा जाता है? परिवहन किसे कहा जाता है? परिवहन किसे कहा जाता है? एक स्थान से दूसरे स्थान तक मानव, वस्तुओं व विचारों के आदान प्रदान को। याद रखना, हम लोग क्या सोचते हैं, हम केवल हमारे आवागमन को ही परिवहन का माध्यम जो होता है उसको परिवहन का परिवहन मानते हैं, जो हमारा माध्यम होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। हम क्या है कि हम हों या फिर कोई वस्तु हो या फिर विचार हो, उन सभी का आदान प्रदान क्या कहलाता है? परिवहन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पाइप परिवहन का उपयोग किस हेतु किया जाता है? पाइप परिवहन का उपयोग किस हेतु किया जाता है? तो किस हेतु किया जाता है? देखिए, तरल और गैसीय वस्तुओं के आदान प्रदान हेतु पाइपलाइनें बिछा दी जाती हैं। आपके घर में जो पानी आता है, नल से जो पानी आता है, वो भी पाइप परिवहन का ही, जल परिवहन या पाइप परिवहन का ही एक कारण, वो एक साधन है, है ना, वो एक प्रकार है एक परिवहन का। तो तरल और गैसीय वस्तुओं के आदान प्रदान हेतु के लिए विशेष तौर पे पाइप बिछाई जाती हैं, है ना। तो वो क्या कहलाएगा? वो पाइप परिवहन। और इसका उपयोग सामान्यतः क्या होता है? जो घरेलू गैस हैं, एलपीजी गैस हैं, पेट्रोल वगैरह है, इन सारी चीज़ों के लिए इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान रोड विजन 2025 के क्या उद्देश्य हैं? राजस्थान रोड विजन 2025 का एक उद्देश्य रखा है, रोड विजन 2025। इसके अंतर्गत क्या सोचा गया है? तो इसके अंदर जो उद्देश्य रखे हुए हैं, सदी के पहले 25 वर्ष में निर्मित, सदी कौन सी? ये जो आपके चल रही है, इसके स्टार्टिंग के जो 25 वर्ष में जितनी भी सड़कें निर्माण की जा चुकी हैं या हो चुकी हैं, उनका विस्तार करना और उनकी देखभाल करना, express highway, flyovers, ring road आदि का निर्माण करना, गांवों को सड़कों से जोड़ना, ये सभी इस रोड विजन 2025 का हिस्सा हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में किस प्रकार का परिवहन सर्वाधिक विकसित है? राजस्थान में किस प्रकार का परिवहन सर्वाधिक विकसित है? तो देखिए यहाँ पर जो सर्वाधिक विकसित है वो सड़क परिवहन है यहाँ पे, और सबसे कम विकसित अगर देखा जाए तो जल परिवहन है, क्योंकि यहाँ पर ना ही तो इस समुद्र सीमाएँ इससे लग रही हैं, ना ही यहाँ कोई नदियाँ, सदावाहिनी कोई नदी है। यहाँ पे जो नदियाँ हैं वो मौसम के हिसाब से सूख जाती हैं, बहुत कम ऐसा है जो सदा नीरा है, है ना, हमेशा जहाँ पानी रहता है ऐसी नदियाँ बहुत कम है, तो यहाँ जहाज भी चलाना संभव नहीं है। तो सबसे कम विकसित कौन सा है? जल परिवहन है, जिसको ना के बराबर विकसित कहा जा सकता है, या फिर कहें कि विकसित ही नहीं है, है ना। और सड़क परिवहन जो है वो काफी हद तक इसमें विकसित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य में सड़कों को किस प्रकार वर्गीकृत किया जाता है? राजस्थान राज्य में सड़कों को किस प्रकार वर्गीकृत किया जाता है? तो देखिए राजस्थान में जो सड़कें हैं वो मुख्यतः चार भागों में वर्गीकृत किया जाती है। राष्ट्रीय राजमार्ग यानी नेशनल हाईवे आपके, है ना, राज्यीय राजमार्ग यानी स्टेट हाईवे आपके, डिस्ट्रिक्ट रोड्स जिला सड़कें जो होती हैं, और ग्रामीण सड़कें जो गाँवों से गाँवों को मिलाती हैं वो सड़कें ग्रामीण सड़कें हैं। इस तरह ये मुख्यतः चार भागों में डिवाइड किया है, राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्यीय राजमार्ग, जिला सड़कें और ग्रामीण सड़कें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सबसे व्यस्ततम राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? ये क्वेश्चन आता है और ये क्वेश्चन एक बार नहीं कई बार रिपीट हो चुका है, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। राजस्थान में सबसे व्यस्ततम राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? यह है एन एच एट, यानी नेशनल हाईवे आठ, राष्ट्रीय राजमार्ग आठ, जो कहाँ से कहाँ तक जाता है? दिल्ली से मुंबई तक, और ये मेट्रोपॉलिटन सिटीज को जोड़ता है, तो डेफिनेटली ये बहुत व्यस्तम ही नहीं है, ये काफी इंपॉर्टेंट राजमार्ग भी है, नेशनल हाईवे भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस योजना के तहत विभिन्न गांवों को सड़कों से जोड़ दिया गया है? किस योजना के तहत विभिन्न गांवों को सड़कों से जोड़ दिया गया है और अभी भी काम चालू भी है, चल भी रहा है। कौन सी है ये योजना? प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत गांवों को गांवों को है सड़कों से जोड़ा जा रहा है और उनको मुख्य सड़कों से जोड़ा जा रहा है। तो ये क्या है, ये किसके अंतर किस योजना के तहत किया जा रहा है? ये प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? राजस्थान में जो सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग जो है, सबसे ज्यादा लंबाई किस राष्ट्रीय राजमार्ग की है? आप सभी जानते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग 15, एन एच फिफ्टीन जो है, राष्ट्रीय राजमार्ग 15 जो है, पश, जो पश्चिमी सीमावर्ती क्षेत्र, यानी पश्चिमी सीमावर्ती जो क्षेत्र है, जहाँ से हमारे राजस्थान की पश्चिमी सीमावर्ती क्षेत्र कहाँ है, जहाँ अंतर्राष्ट्रीय सीमा है हमारी, यहाँ पाकिस्तान से जो बॉर्डर भारत की जो टच होती है वो सीमावर्ती क्षेत्र है, पश्चिमी सीमावर्ती क्षेत्र है। तो वहां पर क्या है, राष्ट्रीय राजमार्ग 15 है जो काफी लंबा भी है, है ना। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है राजस्थान में? एन एच फिफ्टीन या राष्ट्रीय राजमार्ग 15। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान को गुजरात के कांडला बंदरगाह से जोड़ते हैं? कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान को गुजरात के कांडला बंदरगाह से जोड़ते हैं? देखिए ये क्वेश्चन व्यापार के तौर पे देखा जाए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए ये क्वेश्चन बार-बार आता भी है, तो इसको भी याद रखिएगा। एन एच फोर्टीन और फिफ्टीन, राष्ट्रीय राजमार्ग चौदह और पंद्रह जो हैं वो राजस्थान को डायरेक्टली कांडला बंदरगाह जो है गुजरात का, वहां से जोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार द्वारा घोषित भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसके आने की काफी संभावना है, तो इसका याद रखिएगा। भारत सरकार द्वारा घोषित जो भारतमाला परियोजना है वो किससे संबंधित है? वो है सड़कों के विकास से संबंधित है। भारतमाला परियोजना भी किसके लिए है? ये सड़कों के विकास से संबंधित योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतमाला परियोजना के तहत कहाँ सड़कें बनाने की योजना है? मतलब भारतमाला परियोजना में सड़कें कहाँ बनाई जाएंगी, तो वो कहाँ पे हैं? सीमावर्ती राज्यों में, मुख्यतः जैसे राजस्थान हो गया आपका, पंजाब हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया आपका, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और मिजोरम, ये सब जो सीमावर्ती राज्य हैं जहाँ से अंतर्राष्ट्रीय सीमा मुख्यतः लग रही है, वहाँ पर ये भारतमाला परियोजना वहाँ पे सड़कें निर्माण करके इसको बनाया जा रहा है या फिर इसके तहत ये योजना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतमाला परियोजना के तहत कितना हिस्सा राजस्थान से होकर गुजरेगा? भारतमाला परियोजना के तहत कितना हिस्सा राजस्थान से होकर गुजरेगा? तो देखिए काफी बड़ा हिस्सा है, ये करीबन 1500 किलोमीटर का है। राजस्थान में जो अंतर्राष्ट्रीय सीमावर्ती क्षेत्र है, जहाँ से अपने पाकिस्तान से टच होता है अपना भारत, वहां पर ये सीमावर्ती क्षेत्र में इसका निर्माण किया जाना है, क्योंकि सीमा भारतमाला परियोजना किस लिए है? सीमावर्ती क्षेत्रों के लिए है। तो यहाँ पर राजस्थानी राजस्थान के अंदर लगभग 1500 किलोमीटर की सड़क बनाना तय हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में पहली रेल कब व कहाँ चलाई गई थी? भारत में पहली रेल कब व कहाँ चलाई गई थी? तो ये अठारह सौ तिरपन में महाराष्ट्र के मुंबई एवं थाने के मध्य चलाई गई थी। जो भारत की जो पहली रेल है, जब अंग्रेजों की गवर्नमेंट थी तब ये चलाई गई थी अठारह सौ तिरपन में महाराष्ट्र के मुंबई एवं थाने के मध्य, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में पहली रेल कब व कहाँ चलाई गई थी? राजस्थान में, वो कौन सी थी? भारत में। ये कहाँ की है? राजस्थान में। राजस्थान में पहली रेल कब व कहाँ चलाई गई थी? तो ये आपका अठारह सौ चौहत्तर में जो बांदीकुई है, है ना, बांदीकुई जो स्टेशन है दौसा के अंदर आता है, ये वहां चलाई गई थी बांदीकुई से आगरा फोर्ट के लिए। बांदीकुई से आगरा फोर्ट के लिए ये चलाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में रेल मार्ग की लगभग कितनी लंबाई है? राजस्थान में जो रेल मार्ग जो बिछा हुआ है वो लगभग कितनी लंबाई पे फैला हुआ है? तो वो है 6000 किलोमीटर। राजस्थान में जो रेल मार्ग है वो करीबन 6000 किलोमीटर लगभग लंबा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का रेल मार्ग भारत के किस रेलवे मंडल का हिस्सा है? आपको पता है जो रेल मार्ग है वो कई मंडलों में विभाजित है, तो राजस्थान किस मंडल का है ये? राजस्थान है उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल का हिस्सा है। राजस्थान उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल के अंतर्गत आता है और इसका जो मुख्यालय है उत्तर पश्चिमी रेलवे मंडल का वो कहाँ पे है? वो है आपका जयपुर के अंदर। इसका मुख्यालय जयपुर के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में रेल परिवहन का सबसे बड़ा केंद्र कौन सा है? राजस्थान में रेल परिवहन का सबसे बड़ा केंद्र कौन सा है? तो कौन सा है ये? जयपुर। जयपुर आपको पता है इसका मुख्यालय भी है इस मंडल का, तो निश्चित तौर पे ये काफी स्वाभाविक बात ही है कि सबसे बड़ा केंद्र भी कौन सा होगा? जयपुर ही होगा। तो राजस्थान में रेल परिवहन का सबसे बड़ा केंद्र कौन सा है? जयपुर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेट्रो रेल किसे कहा जाता है? मेट्रो रेल हमने सभी ने जानते हैं, दिल्ली में भी चली है, जयपुर के अंदर भी चली हुई है। तो ये एक्चुअल में है क्या? मेट्रो रेल कहा किसे जाता है?
महानगरों में स्थानीय परिवहन के लिए उपयोगी रेल, यानी जो बड़े शहर हैं उसमें जो स्थानीय रूप से मतलब शहर के अंदर या शहर के आसपास के जो क्षेत्र हैं वहाँ पर जब हम परिवहन के लिए ट्रेन का उपयोग करते हैं तो वो क्या कहलाती है? वो मेट्रो रेल कहलाती है। और जयपुर में 15 जून 2015 को ये प्रारंभ हुई थी, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का प्रथम व व्यस्ततम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? राजस्थान का प्रथम व व्यस्ततम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो देखिए वो है जयपुर के सांगानेर में। जयपुर के सांगानेर में जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वो राजस्थान का पहला और सबसे व्यस्ततम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? महाराणा प्रताप हवाई अड्डा जो है वो कहाँ पर है? वो है आपके उदयपुर के डबोक में। कहाँ पे है वो? उदयपुर के डबोक में। तो इसी के साथ आपका होती है ये चैप्टर भी समाप्त, आपकी ये क्लास भी होती है यहाँ पे समाप्त। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट चैप्टर और नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।